नमस्कार दोस्तों, ASV Knowledge की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, पिछले कल ब्रिटेन के बाद जापान की तरफ से भारत को एक ऐसा ऑफर आया है जिसे देखने के बाद चाइना बुरी तरह से हिल गया है। जी हाँ, क्योंकि जापान ने भारत को एक ऐसा हथियार ऑफर किया है जिसका तोड़ अभी तक चाइना तो छोड़ो किसी के पास भी नहीं है। दरअसल जैसा कि हमने आपको पिछले कल की वीडियो में बताया था कि भारत के कई डिफेंस एक्सपर्ट्स और पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने भारत सरकार को एक बड़ी फटकार लगाई थी, जिसका सबसे बड़ा कारण ये था कि भारत सरकार ने AMCA फाइटर जेट को बनाने में काफी ज्यादा डिले कर दिया है। भारत सरकार ने AMCA का अप्रूवल देने में 16 साल का डिले किया है। ये प्रोजेक्ट 2008 में शुरू हो चुका था और 2024 में अभी भी इसके प्रोटोटाइप पर ही काम चल रहा है। और ऐसा नहीं है कि AMCA एक या दो साल में आ जाएगा, AMCA को आते आते अभी भी कम से कम सात से आठ साल तो लग ही जाएंगे। पहले उसका प्रोटोटाइप बनेगा, फिर उसके फ्लाइट ट्रायल शुरू होंगे, तब जाकर कहीं 2032 या 33 में AMCA भारतीय सेना में शामिल होने के लिए तैयार होगा। और इतने में होगा ये कि 5th generation fighter jet की टेक्नोलॉजी आउटडेटेड होने लगेगी और उस दौरान सभी देश 6th generation technology को ज़्यादा प्रेफर करेंगे, क्योंकि 6th generation fighter jet ज़्यादा स्टेल्थी, बेटर कम्युनिकेशन और वेपन्स के साथ साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर बेस्ड होंगे। इनफैक्ट कई देशों ने तो अभी से ही 6th generation fighter jet को बनाना शुरू भी कर दिया है। इसलिए पार्लियामेंट्री कमेटी ने भारत सरकार को ये कहा था कि आप AMCA बनाइए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन साथ के साथ आप अभी से ही 6th generation fighter jet पर भी ध्यान दीजिए। आप भी अपना 6th generation fighter jet बनाना शुरू कर दीजिए, फिर चाहे वो AMCA मार्क थ्री के नाम से बनाए या फिर आप किसी और देश के प्रोजेक्ट में पार्टनरशिप कर लीजिए, वो आपकी मर्जी है, लेकिन जल्द से जल्द ये काम शुरू कर दीजिए। और अभी इस बात को 24 घंटे भी नहीं बीते हैं कि जापान की तरफ से भारत के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ गई है। जी हाँ, दरअसल आप लोगों ने जीसीएपी ग्रुप के बारे में तो सुना होगा, जिसे हम ग्लोबल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट प्रोग्राम के नाम से भी जानते हैं। इस ग्रुप के अंडर ब्रिटेन, जापान और इटली, ये तीनों देश tempest नाम का एक 6th generation fighter jet बना रहे हैं। ये फाइटर जेट वैसे तो ब्रिटेन और इटली ने बनाना शुरू किया था, लेकिन बाद में इस प्रोग्राम में जापान ने भी ज्वाइन कर लिया और अब खबर निकल कर आ रही है कि जापान इस प्रोग्राम में भारत को भी शामिल करना चाहता है। जी हाँ, पिछले कल जापान ने भारत को ऑफर दिया है कि अगर आपको 6th generation fighter jet बनाना ही है तो आप हमारे साथ मिलके tempest बना लो। हमारा tempest का काम काफी हद तक डेवलप हो चुका है, इसका डिजाइन फाइनल होने वाला है, इसका इंजन भी ऑलमोस्ट हमने बना ही लिया है। इसलिए अगर आप हमारे साथ इस प्रोग्राम में जुड़ते हो तो इससे आपका ही फायदा होगा, क्योंकि हमारा tempest 2035 से रोल आउट होना शुरू हो जाएगा, इसलिए इसमें आपका काफी ज्यादा समय बच जाएगा। इतना ही नहीं, जापान ने इस ऑफर में एक कदम आगे बढ़ते हुए ये भी कहा है कि अगर भारत इस प्रोजेक्ट पर मिलकर काम करता है तो जापान भारत को इस प्रोजेक्ट के ना सिर्फ शेयर देगा बल्कि इस फाइटर जेट की टेक्नोलॉजी भी शेयर करेगा। और जापान की सरकार ऐसा कर भी सकती है क्योंकि हाल ही में जापान ने अपनी पार्लियामेंट में एक ऐसा ड्राफ्ट पास करके इस बात की परमिशन ले ली है कि जापान अपने सहयोगी देशों को क्रूशियल डिफेंस टेक्नोलॉजी शेयर कर सकता है। आपको बता दें कि ये ऑफर भारत के लिए कोई छोटा मोटा ऑफर नहीं है क्योंकि tempest सच में एक बेहद ही जबरदस्त एयरक्राफ्ट होगा। इसकी खासियत का अंदाजा आप लोग इसी बात से लगाइए कि tempest एक फुली एडवांस और आर्टिफिशियली इंटेलिजेंस से लेस फाइटर जेट होने वाला है, जिसे जरूरत पड़ने पर अनमैन्ड यानी कि बिना पायलट के भी उड़ाया जा सकता है। इसके अलावा ये फाइटर जेट इतना ज्यादा एडवांस होगा कि ये अपने साथ साथ डायरेक्ट एनर्जी वेपन और हाइपरसोनिक मिसाइल्स को भी ले जाने में कैपेबल होगा। और तो और इसका डिजाइन इतना ज्यादा वर्चुअल होगा कि इसके कॉकपिट से लेकर इसके हेलमेट तक में वर्चुअल स्क्रीन का यूज किया जाएगा। यानी कि ये फाइटर जेट इतना ज्यादा एडवांस होने वाला है जिसका अंदाजा लगा पाना भी मुश्किल है। अब आपके मन में भी ये सवाल आएगा कि जापान भारत को इसमें पार्टनर क्यों बनाना चाहता है, तो इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है फंडिंग, क्योंकि tempest को डेवलप करने के लिए ब्रिटेन, इटली और जापान को बिलियंस ऑफ डॉलर्स की फंडिंग चाहिए। आप खुद ही सोचिए, जब अमेरिका ने अपना F thirty five fighter jet develop करना शुरू किया था तब उस वक्त अमेरिका को दस से भी ज्यादा देशों ने अमेरिका के एफ थर्टी फाइव प्रोग्राम को फंडिंग दी थी, क्योंकि एक ही डिफेंस प्रोग्राम पर कोई भी एक अकेला देश अपना सारा पैसा खर्च नहीं कर सकता, और खासकर तब जब उनकी इकोनॉमी रिसेशन में चल रही हो। ब्रिटेन, जापान और इटली तीनों में से कोई भी देश ऐसा नहीं है जिसकी इकोनॉमी ग्रो कर रही हो, इसलिए tempest की डेवलपमेंट को अफोर्ड करना उनके अकेले के बस की नहीं है। और भारत को इस प्रोग्राम में शामिल करने से उन्हें फायदा ये मिलेगा कि एक तो भारत की इकोनॉमी मजबूत है, भारत आराम से हजारों करोड़ों रुपए tempest में लगा सकता है, और ऊपर से भारत का जो AMCA मार्क टू प्रोग्राम है जिसके अंडर भारत 5.5 टेक्नोलॉजी का जो स्टेल्थ फाइटर जेट बना रहा है, इसमें भारत काफी हद तक 6th जनरेशन की टेक्नोलॉजी को भी डालने वाला है। इसलिए भारत के इस प्रोग्राम में आने से tempest को अगर जरूरत पड़ी तो भारत अपनी टेक्नोलॉजी भी tempest के साथ में शेयर कर सकता है, जो कि इसे और ज्यादा रिलायबल बनाने में काम आएगा। और एक बार अगर tempest भारत के पास आ गया तो पूरे एशिया रीजन में भारत को हराने वाला देश कोई भी नहीं होगा, चाइना भी नहीं, क्योंकि चाइना आज तक ऐसा कोई भी डिफेंस सिस्टम डेवलप नहीं कर पाया जो 6th जनरेशन के फाइटर जेट को ट्रैक कर सके। जब चाइना के डिफेंस सिस्टम 5th जनरेशन के फाइटर जेट को नहीं पकड़ सके तो tempest जो कि 6th जनरेशन के साथ आएगा उसे पकड़ पाने की तो बहुत दूर की बात है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत को ब्रिटेन और जापान के साथ tempest प्रोग्राम में पार्ट लेना चाहिए या फिर नहीं? कमेंट करके जरूर बताना। और जाने से पहले ASV Knowledge चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।